तो हेलो छात्रों, आपका स्वागत है आज के इस वीडियो पर। यहाँ पे हम एटग्रेट अभ्यास पुस्तिका, जिसमें आपका हिंदी, अंग्रेजी और संस्कृत है कक्षा आठवीं का, यहाँ पे आज हम इंग्लिश का देखने वाले हैं। किसका देखने वाले हैं? कक्षा आठवीं का अंग्रेजी का देखेंगे। आपको मैंने यहाँ पे ये चैप्टर बता दिए, पहला, दूसरा और तीसरा। आज हम the moon का देखेंगे। तो चलिए the moon का आपका पेज नंबर सिक्सटी नंबर देखेंगे और सारे क्वेश्चन के आंसर करेंगे, ठीक है। तो चलो यहाँ पे मैंने इन चैप्टर के आपको ऑलरेडी बता दिया है। आज हम यहाँ पे सिर्फ क्या करेंगे, आपका the moon वाले चैप्टर का करेंगे। तो चलिए यहाँ पे आ चुका है आपका the moon और देखिए ये सारे आपके आंसर आज आपको बताए जाएंगे। तो पहला क्वेश्चन आपका यहाँ पे देखिए, वेरी शॉर्ट आंसर करना है इनका, और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक जरूर करिएगा। देखिए क्या क्वेश्चन दिया है आपको, यहाँ पे एक या दो शब्दों में उत्तर देना है। तो आपका यहाँ पे पहला क्वेश्चन क्या है, write the rhyming word of the following, इसमें the the moon का बताना है, ठीक है। तो जैसे the moon का आपका यहाँ पे क्या होता है, तो देखिए यहाँ पे सून का आपका यहाँ पे नून लिख सकते हैं और फैट का आपका यहाँ पे कैट लिख सकते हैं। आपको ये आंसर करना है। और अगला आपका यहाँ पे देखिए क्या लिखा है इसमें, who is the writer the poet, तो आपको यहाँ पे पोएम का आपको राइटर का नाम लिखना है the moon का, तो आपको आर एल स्टीवेंसन आपको आंसर कर देना है, स्पेलिंग इसमें लिखा गया है। और तीसरा क्वेश्चन आपको इसमें लिखा गया है what the mouse doing, तो माउस क्या कैसे आपका बोलता है, तो आपको स्क्वीकिंग आपको करना है, ठीक, ये आंसर आपको हो जाएगा। और आपका अगला क्वेश्चन साठ आंसर वाले क्वेश्चन है, एक से तीन वाक्यों में आंसर करना है। तो write the name of the four animal का, आपको इस आपको जो चैप्टर इसमें दिया गया है the moon का, इसमें आपको जो जो आपके नेम मेंशन है the moon में, तो देखिए कैट भी उसमें आपको है, राइट भी है और डॉग भी है और इसमें आपका वेट भी। तो ये आंसर आप कर लेंगे, बस आपके सही आंसर हो जाएंगे, कुछ भी आपको नहीं करना है। पांचवा क्वेश्चन देखिए, what to do word is to when the moon shines, आपको आंसर करना है। तो इसमें आंसर आपको birds asleep in the forks of the trees, आपको ये आंसर करना है। और अगला आपको यहाँ पे क्वेश्चन नंबर छः दिया है, क्या दिया इसमें, राइट एंड एनी स्टेंज, आपको यहाँ पे आपको पोएम का कोई आपको यहाँ पे एक आपको स्टेंजा लिखना है। तो देखो मैंने यहाँ पे आपका यहाँ पे आपके पोएम से ही है, आप जब इसमें बुक में देखेंगे तो आपको जो मेन बुक मिली है स्कूल की, तो वहाँ पे आपको इसमें दिया गया है, तो आप इसे पूरा लिख लो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। इसके बाद देखिए आपका यहाँ पे सातवां क्वेश्चन आता है, पाँच या सात वाक्यों में आपको यहाँ आंसर देना है। तो आपको यहाँ पे देखिए read the animal write the sound, इन इन सभी एनिमल के आपको साउंड लिखना है। तो एलिफेंट कैसे बोलता है, तो ट्रम्प्ट चिहाड़ता है, कैट कैसे बोलती है, म्याऊ बोलती है, लायन यहाँ पे रोर यानी आपका यहाँ पे दहाड़ता है, डाक कुत्ता यानी भौंकता है, वार्क लिखना है आपको, और हॉर्स का आपको हिन हिनाना आपको नहीं लिखना है, और बी का आपको यहाँ पे हम, और यहाँ पे आपका नेक्स्ट आपका डंकी का लिखना है आपको यहाँ पे ही हा, ठीक है, आपको ये आंसर करना है। अब इसके आते हैं आपके असेसमेंट के क्वेश्चन। तो असेसमेंट फोर का आंसर देखिए यहाँ पे आपको क्या करना है, एक या दो शब्दों में आंसर।
तो बच्चों पढ़ाई में डाउट्स आते हैं, सॉल्व नहीं हो रहे हैं तो घबराओ मत, इसका सोल्यूशन है डाउटनट ऐप। जिस भी सवाल में आपका डाउट है उसका फोटो खींचो, क्रॉप करो और पाँच सेकंड के अंदर अंदर आपको वीडियो सोल्यूशन मिल जाएगा, वो भी बिल्कुल फ्री। अब आप पूछिए अनलिमिटेड सवाल कहीं भी कभी भी, चाहे आपका क्लास छठी से बारहवीं, आई I T, J double E या फिर नीट का हो या फिर C B S E, UP, Bihar, Rajasthan या फिर अन्य स्टेट बोर्ड का हो, कोई भी सब्जेक्ट का हो, physics, chemistry, math, biology, science, आपके सभी सवालों के जवाब मिलेंगे सिर्फ डाउटनट ऐप पर। तो साथ ही डाउटनट पर चल रही है क्लास नौवीं से बारहवीं आईआईटी जेईई नीट के बच्चों के लिए ऑनलाइन क्लासेस, जिसका हिस्सा बनकर देश के सभी राज्यों से बच्चे लेकर आए हैं रैंक वन। तो आज ही डाउटनट इंस्टॉल करें और अपने सभी डाउट्स भगाओ और टॉप रैंक ले आओ।
लिखना है। तो यहाँ पे क्वेश्चन दिया है pick the odd word write the given box. देखिए सन आपका क्या होता है, सूर्य होता है, स्टार्स यानी तारे, ट्रीज यानी आपका यहाँ पे पेड़ और मून। तो ये आपके तीनों कहाँ पाए जाते हैं, आपके ऊपर पाए जाते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे पेड़ तो आपका पृथ्वी में पाया जाता है, तो आंसर आपको यहाँ पे ऑड वर्ड आपको यहाँ पे ट्रीज में बॉक्स बक्से में भर देना है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे सेकंड देखिए, where does the moon shines. तो देखिए आपको मून कहाँ पे साइन होता है, तो the moon shine in the sky, हमेशा कहाँ होता है, आपका आकाश में होता है। इसके बाद आपका यहाँ पे third question, according to what is the difference between the moon and the sun. ठीक है, इन दोनों में आपको अंतर बताना है, तो इसका अंतर आपको यहाँ पे पूरा मैंने लिख दिया है। आप क्या करेंगे, आपको अच्छे से दिख रहा होगा, बेहतरीन राइटिंग पे आपको आंसर दे रहे हैं, इसलिए आपको यहाँ पे वीडियो को लाइक कर देना है और आपको इस आंसर को आपको लिख देना है। अगला आपको यहाँ पे चैप्टर कौन सा आएगा, द कल्पना चावला। तो ये आपको नेक्स्ट चैप्टर में आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। तो चलो, यदि आपने पहले का वीडियो नहीं देखा इसके पहले वाले चैप्टर के, तो वो भी आप देख लीजिएगा। आपको यहाँ पे इसमें आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा। जय हिंद, जय भारत।